नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो पर। तो आज हम आज हम SAGITTARIUS यानी DHANU राशि की रीडिंग करेंगे, जो एक जनरल रीडिंग है। ये ओवरऑल रीडिंग होगी, ये MARCH महीने के लिए ओवरऑल रीडिंग है, ये MONTHLY PREDICTION है। तो इसमें ये एक लव रीडिंग नहीं है, अगर लव के लिए भी कुछ होगा या जॉब करियर जिस चीज़ के लिए भी होगा, मैं मैसेज देती चलूँगी, मैं बताती चलूँगी, जो आपको सही लगे उस उसे आप अपने साथ लगा सकते हैं। और एक जनरल रीडिंग है, जैसा कि आप जानते हैं सौ परसेंट सब पर रेजोनेट नहीं होती, जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये मंथली रीडिंग है पूरे महीने के लिए, MARCH के लिए। तो चलिए देखते हैं कि ओवरऑल MARCH का महीना आपका कैसा रहने वाला है। नाइन ऑफ कप्स, आप अपने आप में खुश रहने वाले हैं, फुलफिलमेंट आपको महसूस करने वाले हैं। कोई खुशी, कोई गुड न्यूज़, कुछ कुछ ना सेलिब्रेशन, कुछ ना कुछ आपकी इस महीने में आ सकता है। काफ़ी खुशियाँ आपकी आ सकती हैं, तो काफ़ी आप खुशी महसूस करने वाले हैं, एंजॉय महसूस करने वाले हैं। कोई खुशखबरी, कोई गुड न्यूज़ आप को मिलने वाली है जिसके साथ आप चलने वाले हैं। ओवरऑल आपका ये महीना काफ़ी खुशियों भरा रह सकता है, इमोशंस भरा रह सकता है और कुछ ना कुछ गुड न्यूज़, कुछ खुशी आपको इस महीने में ज़रूर मिल सकती है। तो देखते हैं कि जो रिसेंट पास्ट है वो आपका कैसा रहा है। रिसेंट पास्ट आपका कैसा रहा है। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, तो काफ़ी क्लियरिटी के साथ, ऑनेस्टी, ईमानदारी और क्लियरिटी के साथ आपने कुछ ना कुछ आपको रूड बनना पड़ा है किसी काम को लेकर। चाहे आपको लग रहा था कि चाहे ये काम बने या ना बने, रहे ना बने, लेकिन जब तक रूड नहीं हो जाता, जब तक जब तक इस चीज़ का कोई ये काम आगे नहीं बढ़ सकता, तो इसमें आपको क्लियरिटी और प्योरिटी के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत रही है। समझदारी के साथ आपने इसमें काम लिया है। थोड़ा सा आप रूड बने हैं, कठोर बने हैं, सख्ताई से, समझदारी से आपने इसमें काम लिया है। तो ये इसको हम क्लैरिफाई करते हैं कि ये किंग ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड क्यों आया है। इसमें अपनों से थोड़ा सा रूड बनने की, कठोर कठोरता से, दृढ़ता से आगे बढ़ने की इसमें ज़रूरत रही है। तो देखते हैं, इसको क्लैरिफाई करते हैं कि ten three of swords, page of wands और The hanged man. तो हो सकता है कि पास्ट में किसी चीज़ को लेकर आपको दुख हुआ है, आपका दिल टूटा है, किसी ने आपका दिल तोड़ा है, आपके इमोशंस के साथ खेले, आपकी भावनाओं के साथ खेले हैं, तो जिसको, जिसकी वजह से आप आप अपना दिल तोड़ चुके हैं, हार चुके हैं, थक चुके हैं, आप काफ़ी परेशान इसमें दिखाई दे रहे हैं। जो आपका नियरेस्ट फ्यूचर है इसमें काफ़ी आप निराश से लगे हैं और आप थोड़ा सा अपने आप को आप हैंग रखे हुए हैं, थोड़ा स्टक एनर्जी में आप दिखाई दे रहे हैं। आपको जो धोखा मिला है, जो आप आप के साथ छल किया गया है, उसकी वजह से आप काफ़ी परेशान दिख रहे हैं, स्टक एनर्जी में हैं, आप कुछ समझ नहीं पा रहे हैं, आप रुक चुके हैं, थम चुके हैं। आपको लग रहा है कि जो करेगा सामने वाला करेगा, मैं कुछ नहीं करने वाला। आप दूसरे के नज़रिए से सब कुछ देखना चाहते हैं, लेकिन मेडिटेशन प्रेयर करने की आपको ज़रूरत है, हीलिंग करने की ज़रूरत है और आप, आपको अपना नज़रिया बदलने की ज़रूरत है। अगर आप, आप अपना नज़रिया बदल कर इसमें आगे बढ़े हैं थोड़ा या आ, अपना नज़रिया बदला है या दूसरे के नज़रिए से आपको आपने देखने की कोशिश की है, तो काफ़ी खुशियाँ आपको इसमें मिली हैं, दुनिया आपको बदली बदली सी नज़र आई है। तो इसीलिए आपको थोड़ा सा इसमें क्लियरिटी के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत थी। जो दुख तकलीफ आपको मिले हैं, जो धोखा आपको मिला है, उसको दूर करने के लिए उसमें थोड़ा सा सख्ताई से आगे रूढ़ बनने की ज़रूरत थी, कठोरता से सख्ताई से आगे इसमें एक्शन लेने की ज़रूरत थी और इसको आगे बढ़ाने के लिए एक आपको एक कम्युनिकेशन की ज़रूरत रही है, एक बिगनिंग, एक शुरुआत की ज़रूरत रही है। आपको इसमें एक बिगनिंग की, एक नई शुरुआत करने की ज़रूरत है, एक बिगनिंग करने की ज़रूरत है, कम्युनिकेशन की ज़रूरत है, लोगों से बातें करने की ज़रूरत है, क्लियरिटी और सच्चाई के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत रही है। तो अगर आप तो लग रहा है कि आपने इसमें काफ़ी दिल दुखने के बाद जो आप स्टक एनर्जी में चले गए थे, तो उस मेडिटेशन की है, प्रेयर की है, हीलिंग की है, उसके बाद आपने रूड थोड़ा सा सख्त बनकर आपने फैसला लिया है और एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत आपने इसमें की है, क्योंकि एक नई बिगनिंग की, नई शुरुआत की इसमें ज़रूरत दिखाई दे रही थी, एक क्लियरिटी की ज़रूरत थी। तो अगर आपने ऐसा किया है तो आपका पास्ट ठीक रहा है। एक अगर आपने नई बिगनिंग, नई शुरुआत की है तो धीरे धीरे करके काफ़ी अच्छा जा सकता है। एक कम्युनिकेशन की इसमें एक ज़रूरत रही है। तो चलिए चलते हैं, देख लेते हैं जो रिसेंट, जो करंट एनर्जी है वो आपकी क्या बता रही है, करंट एनर्जी कैसी आपकी रहने वाली है।
SAGITTARIUS के लिए डेथ, जो चीज़ें आपके लिए नहीं बनी हैं, जो लोग, जो जगह, जो सिचुएशन, उन चीज़ों को आपको छोड़ने की ज़रूरत है। ये ट्रांसफॉर्म का कार्ड है, एक कुछ नया चेंज, नया बदलाव आपको देखने को मिल सकता है। ऐसी चीज़ें जो आपको फ़िलहाल के लिए लग सकता है कि उन्हें छोड़ने में आपको दुख होगा, लेकिन वो आपके लिए फ़ायदे के लिए हो सकता है इन द फ्यूचर. तो उन चीज़ों को, उस जगह को, उन उन सिचुएशन को, उन रिश्तेदारों को छोड़ने की ज़रूरत है, उन चीज़ों को रिमूव करने की ज़रूरत है जो आपके लिए नहीं बनी है। तो इसको क्लैरिफाई करते हैं कि ये डेथ का कार्ड क्यों आया है। भले ही आपको अभी के लिए इसमें तकलीफ हो रही होगी, छोड़ते हुए होगी, लेकिन आगे जाकर ये आपको काफ़ी इस अच्छा आपके फेवर में ये जा सकता है। तो इन चीज़ों को जो आपके लिए नहीं बनी है, जो लोग आपको परेशानी कर रहे हैं, दुख दे रहे हैं, उनको छोड़ने की आपको ज़रूरत है। नाइन ऑफ कप्स, डेथ और एस ऑफ पेंटिकल्स। तो ये डेथ का कार्ड, इसमें भी अगर अगर आप उन लोगों को छोड़ देते हैं, उस सिचुएशन को छोड़ देते हैं, उस जगह को छोड़ देते हैं, उस एडिक्शंस को छोड़ देते हैं जो आपके लिए नहीं बनी है, तो फिलहाल के लिए भले ही अभी के लिए आपको लगे कि वो आपको उससे परेशानी हो रही है, दुख दे रही है, लेकिन आप यकीन मानिए ये एक ट्रांसफॉर्मेशन है, ट्रांसफॉर्म हो रहा है। ये अगर वो चीज़ें आपके लिए नहीं बनी है तो वो उनको छोड़ दीजिए, उनसे रिली उन, उनको रिलीज़ कर दीजिए। अभी के लिए आपको दुख हो सकता है, लेकिन आगे जाकर वो आपके लिए हो सकती हैं, आपको खुशियाँ दे सकती हैं। और अगर आप उनसे उनको रिलीज़ कर देते हैं, उनको छोड़ दे देते हैं, तो काफ़ी आपको खुशियाँ इसमें मिल सकती हैं। काफ़ी खुशी आप इसमें महसूस करने वाले हैं। अपने आप नई खुशी आपकी लाइफ में आ सकती है, फुलफिलमेंट आप महसूस कर सकते हैं। कोई ना कोई ऐसी विश, ऐसी खुशी आपको मिल सकती है जो आपकी पूरी होने वाली है। और इसमें आपको सोच समझ कर, ख़ास तौर पर हो सकता है कि पैसे के लिए जो परेशानी, जो तंगी हो सकता है कि आपने पास्ट में कुछ झेली है, तो उस वो आप में उसको आपको एक बिगनिंग करने की ज़रूरत है, सोच विचार करके एक शुरुआत करने की ज़रूरत है। वो धीरे धीरे करके आप उसमें काफ़ी स्टेबल हो सकते हैं, काफ़ी कामयाब आप हो सकते हैं। एक बिगनिंग, एक शुरुआत आपकी करने की ज़रूरत है। यूनिवर्स जी आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है, काफ़ी बड़ी खुशी आपको मिल सकती है, फुलफिलमेंट आपकी कोई ना कोई विश पूरी होगी जो आप सोच रहे हैं, जो आप विचार रहे हैं। तो उन चीज़ों को, उन लोगों को, उस जगह को, उस सिचुएशन को आपको छोड़ने की ज़रूरत है जो आपके लिए नहीं बनी है। भले ही आपको अभी छोड़ने के लिए उसमें दुख हो, तकलीफ हो, लेकिन आगे जाकर यही चीज़ आपको फ़ायदा दे सकती है। तो उन चीज़ों को रिलीज़ कीजिए, उन चीज़ों को छोड़िए जो आपको नुकसान दे रही है। तो देखते हैं कि एंड ऑफ the March आपका कैसा रहने वाला है। एंड ऑफ the March की एनर्जी आपकी कैसी रहने वाली है। सबसे पहले आपको अपने आप को इसमें खुश करने की ज़रूरत है। जब आप अपने आप को खुश कर लेते हैं तो दूसरों को आप खुशियाँ देंगे, दूसरे अपने आप ही इसमें खुश होंगे। तो the tower, जो चीज़ें टूट रही हैं, फूट रही हैं, चेंज हो रहा है, बदलाव हो रहा है, हो सकता है कि आपकी कुंडली कुंडलिनी जागृत हो रही हो, आपके जो सेवन चक्राज हैं वो हील हो रहे हो, तो आप थोड़ा सा शांति से काम लीजिए, टूटने दीजिए, फूटने दीजिए, रोइए मत, घबराइए मत, तकलीफ में मत जाइए, थोड़ा सा शांति से, पीस से उनको हैंडल कीजिए। थोड़ा सा आपको उसको सहन करना पड़ेगा। जो चीज़ें आपको लग रहा है कि नुकसान होता जा रहा है, कुछ ना कुछ घटता जा रहा है, कुछ ना कुछ बदलता जा रहा है, सब कुछ चेंज हो रहा है, तो उन्हें आपको शांति से हैंडल करने की ज़रूरत है। देख लेते हैं कि ये टावर का कार्ड, इसको क्लैरिफाई करते हैं कि ये टावर का कार्ड क्यों आया है। हो सकता है कि कुछ चीज़ें पास्ट में जो आपको काफ़ी तकलीफ दे रही थी वो ख़त्म हो रही हैं और अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं। तो four of cups, ten of wands और the fool, जो चीज़ें आपको आप उन चीज़ों का अब भी इंतज़ार कर रहे हैं जो आपके पास्ट में थी। जो चीज़ें चली गई हैं, जो समय चला गया है, जो बीत गया है, वो वापस नहीं आ सकता। तो आप कंफ्यूजन में मत रहिए, दिक्कत में मत रहिए, परेशानी में मत रहिए। जो चीज़, जो अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, जो यूनिवर्स दे रहे हैं, कम से कम आप उसको एक्सेप्ट कीजिए और उसके साथ उसको ग्रैब कीजिए, उसके साथ काम कीजिए। अगर आपको सही लगे तो आप उसको रख सकते हैं, नहीं तो ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल आपको उसको ग्रैब करने की ज़रूरत है। उस, आप उसको इनकार मत कीजिए, उसको जाने मत दीजिए, नहीं तो आप परेशानी में आ सकते हैं, दिक्कत में आ सकते हैं। और जो बर्डन, जो बोझ जिस चीज़ों का आपको लग रहा है, आप अकेले रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ को मत उठाइए। आप फिजिकली और मेंटली आप दुखी हो सकते हैं। ये आपको जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने उठा रखी हैं, जो भारी भरकम सब कुछ आपने बना रखा है, तो उन चीज़ों को, उन बातों को, उस उस कंफ्यूजन को शेयर करने की ज़रूरत है। दूसरे लोगों में शेयर कीजिए, परिवार में बांटिए और स्टेप बाय स्टेप चलिए। धीरे धीरे करके एक एक करके आप उससे आगे बढ़िए। आप इस कन्फ्यूज़न से, दिक्कत से बाहर आ सकते हैं, नहीं तो आप फिजिकली और मेंटली भी डिस्टर्ब हो सकते हैं। आप की बैक पेन हो सकता है, पैरों में दर्द हो सकता है और डिप्रेशन में आप आ सकते हैं। तो उन चीज़ों से आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। अगर आप इन चीज़ों से बाहर निकलेंगे फ्यूचर में तो आप और आपको समय रहते एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत करने की ज़रूरत है। एक बच्चे की एनर्जी के साथ, यंग एनर्जी के साथ, जोश के साथ, नई तरंग, नई उमंग के साथ, एक सूरज की नई किरण के साथ कह सकते हैं कह सकते हैं कि एक अच्छी बिगनिंग, एक अच्छी शुरुआत आपको करने की ज़रूरत है। सोच विचार करके खुली आँखों से आपको लाइफ में आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आँखें मूंद कर मत चलिए, सोच विचार करके आगे बढ़िए। अगर आप सोच विचार करके एक बच्चे की एनर्जी की तरह आगे बढ़ते हैं, एक बिगनिंग करते हैं, एक शुरुआत करते हैं, तो जो चीज़ें चली गई हैं, जो अपॉर्चुनिटीज़ चली गई हैं, जो बर्डन आपको चीज़ों लग रहा है, जो भारी भरकम आपको सब कुछ लग रहा है, जो आपका ख़त्म हो रहा है, जो टूट फूट रहा है, उस चीज़ से आप बाहर निकल सकते हैं और लाइफ में एक अच्छी शुरुआत, एक अच्छी बिगनिंग आप कर सकते हैं। तो इन चीज़ों से आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है, एक बिगनिंग, एक शुरुआत आपको दोबारा से लाइफ में करने की ज़रूरत है। तो देखते हैं कि इसका, इसकी गाइडेंस क्या रहने वाली है, ओवरऑल महीने की गाइडेंस क्या रहने वाली है, MARCH महीने की आपकी गाइडेंस क्या रहेगी, चलिए देखते हैं। The world, page of cups और टेन ऑफ कप्स। तो जो आपके पेंडिंग काम बच गए हैं, जो आधे अधूरे काम रह गए हैं, जिन्हें आप कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, उनको आपको फिनिश करने की ज़रूरत है, उनको ख़त्म करने की ज़रूरत है, उनको पूरा करने की ज़रूरत है। जब तक आप उनको पूरा नहीं कर लेते, जब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो उन अनकम्प्लीट बिजनेस को पूरा कीजिए, आधे अधूरो अधूरे कामों को पूरा कीजिए, इस गोल को, इस सर्कल को कंप्लीट कीजिए, ताकि आप परेशानी से, दिक्कत से बाहर आ सकें और एक बच्चे की एनर्जी की तरह खुशी खुशी रहकर एक नई बिगनिंग कीजिए, एक शुरुआत कीजिए, एक फ्रेंडशिप लेवल से एक आपको शुरुआत करने की ज़रूरत है, एक बिगनिंग करने की ज़रूरत है। आ, आ, और फैमिली के साथ, परिवार के साथ जो लोग आप घूमने की ज़रूरत है, पार्टीज़ में जाने की ज़रूरत है, सेलिब्रेशन की ज़रूरत है, टूर ट्रैवल की ज़रूरत है, आप वेकेशन ले सकते हैं, छुट्टियाँ ले सकते हैं और उसके साथ घूम फिर सकते हैं। और ऐसे लोगों के साथ जिनके साथ आपको एक परिवार जैसी वाइब आती है, परिवार जैसी खुशी मिलती है, उन लोगों के साथ आप घूमिए फिरिए, मौज मस्ती कीजिए, एंजॉय कीजिए। हो सकता है तो इंद्रधनुष देखिए, क्योंकि इससे भी एक नई खुशी मिलती है। और पा, पार्टीज़ वगैरह में जाइए, जो आधे अधूरे काम है, जो पेंडिंग काम है, उनको पूरा कीजिए और एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत कीजिए। एक बच्चे की एनर्जी की तरह खुश खुश रहिए, हैप्पी रहिए और एक शुरुआत कीजिए। तो ये अगर आप ऐसा करते हैं तो काफ़ी खुशियाँ आपको मिल सकती हैं। आज के लिए बस इतना ही। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, वीडियो बनाने में आसानी होती है। एक अच्छा कमेंट्स काफ़ी खुशी देता है, तो प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट्स दीजिए ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो। वैसे भी मेरा चैनल नया है तो काफ़ी आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, काफ़ी आपके प्यार और आशीर्वाद की ज़रूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही। अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिए। नमस्ते, thank you so much.